प्रभु यीशु मसीह के पवित्र नाम में आप सबों को मेरा नमस्कार। मैं Saji Bhilaiwala. कुछ दिनों पहले हमारे परिवार में एक हादसा हुआ। रॉबिन की उम्र मात्र अड़तीस साल थी। कैंसर के लक्षण को कुछ ही दिन हुए थे। दवा और दुआ कुछ काम नहीं आई। अगर मैं कहूँ उसके गुजर जाने से हम सब दुखी हैं तो ये एक कम बयानी होगी। कम बयानी यानी अंडरस्टेटमेंट। क्या कहें, क्या ना कहें। खुदा से पूछें तो क्या पूछें। जिस माँ ने उसे जन्म दिया और पाला पोसा, उसे क्या बोलें। जिस पत्नी ने उसे मन भर भी देखा ना हो, उससे बोले तो क्या बोलें। इंसान की सारी सोच, सब ज्ञान, सारी फिलॉसफी धरी की धरी रह जाती है ऐसे हालातों में। लेकिन परमेश्वर का वचन और पवित्र आत्मा का सानिध्य हमें धैर्य देता है, सांत्वना देती है। ऐसा लगता है जैसे बाप अपने चहेते बालक को जैसे अपने पास रखता है, वैसे ही पिता परमेश्वर भी अपने सबसे प्रियजनों को अपने पास बुला लेता है वक्त से पहले। मौत के बारे में मैंने भी एक संदेश कहा था मई के महीने में, शायद आपको याद हो। उस संदेश के आखिरी वाक्य को दोहराना चाहता हूँ। प्रभु यीशु ने कहा, इसलिए कि मैं जीवित हूँ तुम भी जीवित रहोगे। तुम जीवित इसलिए नहीं रहोगे कि मैं मुर्दों को जिलाना जानता हूँ। तुम जीवित इसलिए नहीं रहोगे कि मेरे पास ऐसी दवा है जिससे तुम हमेशा जिंदा रह सकते हो। इससे भी शक्तिशाली है प्रभु यीशु मसीह के शब्द, तुम जीवित रहोगे क्योंकि मैं जीवित हूँ। यहाँ एक व्यक्तिगत गारंटी को हम देखते हैं। हम अनंत जीवन के वारिस हो सकते हैं क्योंकि उसने मौत पर विजय पाई है।
मौत के सामने हम सीना तान कर कहने का दम रखें, मेरा प्रभु कह गया, इसलिए कि मैं जीवित हूँ, तुम भी जीवित रहोगे। मेरा विश्वास है रॉबिन ने भी अपनी मौत से पहले ये ललकार लगाई होगी, मेरा प्रभु कह गया, इसलिए कि मैं जीवित हूँ, तुम भी जीवित रहोगे, मैं भी जीवित रहूँगा। इसलिए कि रॉबिन ने अपने दिल से प्रभु यीशु मसीह को अपना उद्धारकर्ता माना था और इस बात को मुँह से अंगीकार किया था, मैं मानता हूँ वो अनंत जीवन का वारिस है और हम हम सब उससे मिलेंगे अनंत जीवन में। जब प्रभु यीशु का दोबारा आगमन होगा, प्रभु आप ही स्वर्ग से उतरेगा। उस समय ललकार होगी, प्रधान दूत का शब्द सुनाई देगा, परमेश्वर की तुरही फूंकी जाएगी और जो मसीह में मरे हैं वे पहले जी उठेंगे। उस समय रॉबिन भी जी उठेगा। तब हम जो जीवित और बचे रहेंगे उनके साथ बादलों पर उठा लिए जाएँगे कि हवा में प्रभु से मिलें और इस रीति से हम सदा हम सदा प्रभु के साथ रहेंगे। यही वो आशा है जिसके कारण हम मसीही लोग हर एक दुख का, मुसीबत का, अपने प्रियजनों की मृत्यु का सामना कर सकते हैं विश्वास के साथ और हिम्मत के साथ। आमीन।